साथियों को राम राम नमस्कार। उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत ही बढ़िया होंगे। आप सभी को बता दें कि राष्ट्रीय रक्षा अकादमी यानी कि एनडीए की तरफ से ग्रुप सी की न्यू वैकेंसी का नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया है, जिसमें आपकी एमटीएस, एलडीसी, फायरमैन, कुक जैसी वैकेंसीज निकाली गई हैं, जिसके लिए कोई भी male and female candidate apply कर सकता है। पूरी इंफॉर्मेशन इस वीडियो में मैं आप सभी को प्रोवाइड कराऊंगा कि कब से अप्लाई होगा, एज क्राइटेरिया क्या रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, सिलेबस क्या है, ईच एंड एवरीथिंग इस भर्ती के बारे में आप सभी को क्लियर हो जाएगा। तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखेगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। आगे बढ़ते हैं और आप सभी को पूरी इंफॉर्मेशन देते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आप सभी देखेंगे, अगर यहाँ पे आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके की वैकेंसीज निकाली गई है, जहां पे आप सबसे पहले देख सकते हैं national defence academy Khadakwasla Pune में जो स्थित है उसकी तरफ से एम्प्लॉयमेंट नोटिस जारी किया गया है 2024 के लिए, जो कि डायरेक्ट रिक्रूटमेंट यहाँ पे रहने वाला है। जहां पे आप देख सकते हैं एलडीसी हो गया, स्टेनोग्राफर हो गया, ड्रॉट्समैन हो गया, एंड कुक हो गया, कारपेंटर हो गया, फायरमैन हो गया। इसके अलावा यहाँ पे एमटीएस जैसी कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट वैकेंसीज निकाली गई हैं जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। टोटल वैकेंसी थोड़ी सी कम आपको देखने के लिए मिलेंगी, 198 वैकेंसीज हैं, लेकिन इसके लिए कोई एप्लीकेशन फीस नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये आपके लिए एक पॉजिटिव पॉइंट रहेगा। अब यहाँ पे मेजर जो आपकी चार वैकेंसी के बारे में मैं आपको डिटेल बताऊंगा। सबसे पहली वैकेंसी आपकी हो गई एलडीसी, नंबर सेकंड पे रहेगी कुक एंड नंबर थर्ड पे आपकी रहेगी फायरमैन और नंबर फोर्थ पे रहेगी एमटीएस, जो कि सबसे ज्यादा वैकेंसीज इन्हीं पोस्ट में निकाली गई हैं और सबसे ज्यादा इंटरेस्टेड भी इन्हीं पोस्ट के लिए कैंडिडेट रहते हैं। तो इसी के बारे में मैं आपको पूरी डिटेल दूंगा और पूरी चीजें मैं आप सभी को बता दूंगा कि सिलेबस क्या रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, तो पूरी चीजों को आप लास्ट तक जरूर देख लेना। सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए कि अगर आप एलडीसी की पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो एज होनी चाहिए 18 से 27 साल, मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन होनी चाहिए ट्वेल्थ पास। साथ ही में आपको स्किल टेस्ट यहाँ पे क्वालिफाई करना होगा। अगर आप इंग्लिश में टाइपिंग करते हैं तो 35 वर्ड पर मिनट और अगर आप हिंदी में टाइपिंग करते हैं तो 30 वर्ड पर मिनट की स्पीड आपकी होनी चाहिए। इसके लिए कोई सर्टिफिकेट नहीं चाहिए, केवल आपको टाइपिंग टेस्ट वहां पे क्वालिफाई करना होगा। अगर आप कुक के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो एज होगी 18 से 25 साल। साथ ही में अगर मैं क्वालिफिकेशन की बात करूं तो यहाँ पे ट्वेल्थ पास होने चाहिए। साथ ही में टू ईयर का एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसी के अलावा अगर यहाँ पे बात करें एमटीएस की वैकेंसी के लिए तो 18 से 25 साल इसके लिए एज निकाली गई है और यहाँ पे क्वालिफिकेशन होनी चाहिए टेंथ पास, यानी कहीं से भी आपने टेंथ पास कर रखी है आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। कोई एडिशनल क्वालिफिकेशन या सर्टिफिकेट की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। फायरमैन के लिए बात करें तो 18 से 27 साल यहाँ पे आपकी एज होनी चाहिए। साथ ही में यहाँ पे 10वीं पास कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे फिजिकल मांगा जाता है। फिजिकल में आपकी हाइट होनी चाहिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर। साथ ही में जो एसटी कैंडिडेट है उन्हें 2.5 सेंटीमीटर की छूट मिल जाती है। सीना होता है साढ़े इक्यासी से पिचासी सेंटीमीटर। साथ ही में आपको यहाँ पे फिजिकल भी करना पड़ता है। फिजिकल में आपको साढ़े तिरसठ किलो वजन जो है एक सौ तिरासी मीटर लेके दौड़ना होता है, छियानवे सेकंड में साथ ही में एक रास्ता चढ़ना होता है 2.7 मीटर का यहाँ पे आपका रास्ता होता है जो कि आपको सॉरी गड्ढा होता है जो कि आपको कूदना होता है, यानी लॉन्ग जंप आपकी होती है। और तीन मीटर का आपका रास्ता होता है जो कि आपको चढ़ना होता है, यानी कि आप सभी का एक वर्टिकल रोप लटका होगा, रास्ता लटका होगा जिस पर आपको चढ़ना होगा। तो ये मेन जो पोस्ट है उनके बारे में मैंने डिटेल दे दी है। सबसे ज्यादा जो पोस्ट है वो एमटीएस के हैं, जिसमें टोटल 151 वैकेंसी निकाली गई हैं, यानी कि सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी यही है। इसके लिए मेल एंड फीमेल अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही में क्वालिफिकेशन भी बहुत कम है कि टेंथ पास अप्लाई कर सकते हैं। एज है आपकी 18 से 25। अगर मैं बात करूं कि उम्र की गणना कब से होगी तो 16 फरवरी 2024 से आपकी उम्र की गणना की जाएगी, तो ये चीज भी याद रखिएगा। अब यहाँ पे मैं सिलेक्शन प्रोसेस और सिलेबस की तरफ चलता हूँ जिससे कि आपको डिटेल में सारी चीजें क्लियर हो जाएं। तो यहाँ पे ये सारी चीजें मैंने यहाँ पे नोट डाउन करी हुई है जिससे कि मैं आप सभी को इजीली समझा पाऊं। अगर आपको ये नोटिफिकेशन चाहिए तो वो भी मैं आपको बता दूंगा कि कैसे आपको मिलेगा, तो आप वहां से जाके भी सारी चीजें खुद से चेक कर सकते हैं। वैकेंसीज वगैरह मैंने आपको क्लियर कर दी है। साथ ही में यहाँ पे अगर देखेंगे तो वैकेंसी की संख्या भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि वैकेंसी की संख्या कितनी कहाँ पे निकाली गई है। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो देखो यहाँ पे post number one three seven and nine, इन पोस्ट के लिए जो एज क्राइटेरिया है वो है 18 से 27। तो नोटिफिकेशन में चेक कर लेना, आपको पता चल जाएगा कि फर्स्ट नंबर पे कौन है, थर्ड नंबर पे, सेवन नंबर पर, नाइन्थ नंबर पे कौन है। इसके अलावा एमटीएस एंड अदर जो पोस्ट रहेंगी उनके लिए एज क्राइटेरिया है 18 से 25। उम्र की गणना होगी 16 फरवरी 2024 से, क्योंकि यही आपकी लास्ट डेट है, 16 फरवरी 2024 आपकी लास्ट डेट रहेगी। अगर मैं बात करूं कि फॉर्म कब से अप्लाई होंगे तो फॉर्म होंगे आपके 27 जनवरी से ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। इसके लिए ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है, ऑफलाइन करने की कहीं से भी कोई भी जरूरत नहीं है। अगर यहाँ पे क्वालिफिकेशन की बात करूं तो ऑलरेडी मैंने आपको क्लियर कर दिया है कि अगर आप एमटीएस और कुछ अदर पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे फायरमैन हो गया तो इसके लिए टेंथ पास होना चाहिए, और कुछ अदर पोस्ट जो आपको दी गई है उसके लिए ट्वेल्थ पास क्वालिफिकेशन आपकी होनी चाहिए। जैसे कि आपकी एलडीसी हो गया, कुक हो गया, इसके लिए अलावा और भी काफी पोस्ट हैं जिनके लिए ट्वेल्थ पास क्वालिफिकेशन मांगी गई है। एप्लीकेशन फीस में देखें तो जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी किसी भी कैटेगरी से हो, कोई भी एप्लीकेशन फीस आपको पे करने की जरूरत नहीं है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो यहाँ पे रिटन एग्जामिनेशन के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होता है और कुछ पोस्ट के लिए skill test and trade test भी आप सभी का होता है। जैसे कि अगर फायरमैन के लिए आप अप्लाई करते हैं तो वहां पे आपको फिजिकल एक्स्ट्रा हो जाता है और एलडीसी के लिए अप्लाई करते हैं तो आपकी टाइपिंग हो जाती है। बट एमटीएस की पोस्ट के लिए मैं बात करूं तो केवल रिटन एग्जामिनेशन के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होता है, इसके अलावा और कुछ यहाँ पे आपका नहीं होता है। अगर मैं सिलेबस की बात करूं तो देखो ये है आपका सिलेबस जिसमें टोटल आपके पांच सब्जेक्ट होते हैं, general awareness, quantitative aptitude, numerical ability, English language और जनरल स्टडीज। टोटल मिला के 100 क्वेश्चन हो जाते हैं, हर एक सेक्शन में 20 क्वेश्चन आपको दिए जाते हैं और 100 मार्क्स का आपका पेपर होता है। तो इसके अकॉर्डिंग आप male and female candidate apply कर सकते हैं। 27 जनवरी से इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे, तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से जाके ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट रहेगी 16 फरवरी 2024। कोई भी एप्लीकेशन फीस नहीं है।
फ्री ऑफ कॉस्ट आप इसके लिए ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप ये नोटिफिकेशन चेक करना चाहते हैं तो आप सिंपल एक वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं जहां पे आप सभी को इसका नोटिफिकेशन देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं वेबसाइट का नाम आप सभी को लिख देता हूं, study for dreams. जो चैनल का नाम है वही पूरा बिना स्पेस के लिख देना, study for dreams, और लास्ट में लगा देना डॉट इन। वहां पे आपको ये इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, वहां पे भी आप सभी को लिंक मिल जाएगी। वहां से जाके पूरे इंस्ट्रक्शन को आप केयरफुली रीड आउट कर सकते हैं। आपको पता चल जाएगा कि कौन सी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, सारी चीजें वहां पे मेंशन की गई हैं, तो आप वहां से भी जाके पूरी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। तो बढ़िया वैकेंसी है। इसी तरीके से पिछली साल भी इसमें वैकेंसी निकाली गई थी जिसमें दो सौ इक्यावन वैकेंसी के लिए नोटिफिकेशन रिलीज हुआ था। इस बार आपकी पोस्ट थोड़ी सी कम हो गई है, एक सौ अट्ठानवे पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। I hope पूरी इंफॉर्मेशन आपको मिल गई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली सभी जॉब अपडेट के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत। टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, वहां पे भी आप सभी को लिंक मिल जाएगी। वहां से जाके पूरे इंस्ट्रक्शन को आप केयरफुली रीड आउट कर सकते हैं। आपको पता चल जाएगा कि कौन सी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, सारी चीजें वहां पे मेंशन की गई हैं, तो आप वहां से भी जाके पूरी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। तो बढ़िया वैकेंसी है। इसी तरीके से पिछली साल भी इसमें वैकेंसी निकाली गई थी जिसमें दो सौ इक्यावन वैकेंसी के लिए नोटिफिकेशन रिलीज हुआ था। इस बार आपकी पोस्ट थोड़ी सी कम हो गई है, एक सौ अट्ठानवे पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। I hope पूरी इंफॉर्मेशन आपको मिल गई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल।